जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे बड़े ही सिंपल और इजी स्नैक्स रेसिपी जो कि ये बच्चे भी बना सकते हैं। ये रेसिपी इतना आसान है जो आपके घर में बच्चे रोज़ बनवा कर खाना पसंद करेंगे। एकदम स्ट्रीट स्टाइल में जिसे देखकर मुँह में पानी आ जाए। पिज़्ज़ा पास्ता सब फेल है इसके आगे। बहुत ही क्रिस्पी और करारा बनकर तैयार होता है और मिनटों में बनकर ये तैयार होता है, ज़रा सा भी टाइम नहीं लगता है। तो इसे आप अपने घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो बनाने में आसान और खाने में उतना ही टेस्टी, एकदम से मुँह में घुल जाने वाला ये स्नैक्स बनकर तैयार होता है। बहुत ही सिंपल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं चीज़ ब्रेड रोल। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड लेंगे। तो फ्रेश ताज़ी ब्रेड हम लिए हैं। तो ब्रेड हम चार पीस लिए हैं। आपको जितना बनाना है उतना पीस ही लीजिए ब्रेड को। तो इस तरह से हम चार पीस ब्रेड का ले लिए हैं और फिर हम इसके किनारे किनारे का निकाल लेंगे। तो हम इसे चक्कू से कट के निकाल दे रहे हैं और फिर हम इसको साइड में रखते जाएँगे। इसे हम एक प्लेट में रखते जाएँगे। इसे हम फेंकेंगे नहीं क्योंकि इसका हम ब्रेड क्रम्स बनाएँगे। तो इस तरह से हम प्लेट में निकाल ले रहे हैं ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए और हम साइड साइड से चारों ब्रेड को हम कट करके निकाल लेंगे इसके किनारे के पार्ट्स को। तो इस तरह से चक्कू से कट के हल्का हल्का हम कट करेंगे, ज़्यादा नहीं इसका स्किन निकालेंगे, बस हम पतला सा इसका ब्लैक वाला लेयर ही निकालेंगे। तो जब भी आप जल्दी में हो, तेज़ी में हो, आपके पास टाइम नहीं है तो ये रेसिपी फटाफट से बनकर तैयार होने वाला है। तो इसे आप अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स या फिर टी टाइम पे आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। सबको बहुत ही पसंद आने वाला है, बच्चों को नहीं बड़ों को भी बहुत ही पसंद आएगा ये रेसिपी। तो हम साथ में लिए हैं चार चीज़ का सीड्स हम ले लिए हैं। तो हम चीज़ सीड्स बना रहे हैं तो चीज़ को हम साइड में पहले रख ले रहे हैं और एक एक ब्रेड को उठाएँगे और चॉपर बोर्ड पे रख के और हल्के हाथ से हम बेलन से घुमाते हुए इसको बेल के रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से हम एक एक ब्रेड को स्लाइस को उठाएँगे और अच्छे से बेल लेंगे। इससे क्या होता है कि जब भी हम रोल्स बनाते हैं तो हमारा रोल्स जो है वो फटता नहीं है और एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता है। तो हम चार ब्रेड को अच्छे से बेल कर तैयार कर लिए हैं। अब हम एक एक चीज़ का सीड्स लेंगे और एक ब्रेड लेंगे और उस पर हम रखते जाएँगे। तो हम एक ब्रेड लिए हैं और हम चॉपर बोर्ड पे रख लिए हैं और इस तरह से चीज़ का सीड्स लेंगे और हम ब्रेड के ऊपर रख लेंगे। तो हम इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इस पर हम चिली फ्लेक्स नहीं डाल रहे हैं। अगर आप बड़ों के लिए बनाएँ तो इस पर ऊपर से चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं और साथ में ऑर्गेनो भी डाल सकते हैं, तो इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह से हम ब्रेड को रख लिए थे और रोल बना लिए हैं। तो इस तरह से एक एक ब्रेड पे हम चीज़ को रखेंगे और फिर हम किनारे से फोल्ड करते हुए इसका हम रोल बनाएँगे। बहुत ही सिंपल और आसान ये रेसिपी है, आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। तो इस तरह से किनारे से हम फोल्ड को उठाते हैं और अच्छे से रोल करते हैं दबाते हुए हाथ को। तो इस तरह से हम अच्छे से टाइटली रोल कर लेंगे और इसी तरह से एक एक करके हम सारे ब्रेड्स को रोल कर लेंगे। तो देखिए मैं चार शीट्स ली थी और चार ब्रेड ली थी, तो इस तरह से हमारा चार स्नैक्स भी बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम ब्रेड के साइड के जो मैं किनारे के कट करके रखी थी उसको मैं ब्रेड क्रम्स बना ली हूँ, एकदम फ्रेश ताज़ी ब्रेड से हम ब्रेड क्रम्स को बना लिए हैं। अब हम एक स्लरी तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैं एक बर्तन ली थी, उसमें मैं दो चम्मच मैदा डाल दी हूँ। मैदा डालने के बाद हम उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल ले रहे हैं। तो चिली फ्लेक्स आप अपने अनुसार कम ज़्यादा रख सकते हैं और फिर हम साथ में इसमें कूटा हुआ काली मिर्च पाउडर डाल दे रहे हैं और फिर हम इसमें आधी चम्मच ऑर्गेनो डाल दिए हैं और फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक स्लरी तैयार करेंगे। तो इसका हम पतला स्लरी तैयार करेंगे और इसे अच्छे से हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से फेंट लेंगे ताकि हमारा घोल में कोई लम्स ना रहे और अच्छे से हमारा स्लरी बनकर तैयार हो। तो इस तरह से अच्छे से हम फेंटते हुए इसको हम एकदम से पतला घोल तैयार कर लेंगे और फिर हमारा ये घोल बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हुआ है। तब हम इसको साइड में करेंगे और फटाफट से हम रोल बना लेंगे। तो हम एक एक चीज़ रोल्स को उठाएँगे और हम स्लरी में डालेंगे और इस तरह से अच्छे से इसको हम डीप कर लेंगे। तो चारों तरफ़ से हम उठा के अच्छे से इसको डीप करते हुए स्लरी में गोल गोल घुमा के ऊपर नीचे अच्छे से इसको हम घोल में डीप कर लिए हैं। अब हम इसको ब्रेड क्रम्ब से अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ब्रेड क्रम्स में उठा के डालेंगे और चारों तरफ़ से अच्छे से लपेटते हुए इसका हम ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। और ये देखिए हमारा कितने अच्छे से स्नैक्स बनकर रेडी हुआ है। तो इस तरह से हम एक एक करके सारे ब्रेड्स को इसी तरह से डीप करते हुए और ब्रेड क्रम्स में लगाते हुए तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमारा अच्छे से चीज़ रोल बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो हम एक कढ़ाई रखे हैं, उसमें हम तेल डाल दिए हैं और तेल जब हमारा गर्म हो जाए, धुआँ आने लगे तो फिर हम इसमें दो दो करके रोल्स को डालेंगे और अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे। तो हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो हम इसे अलटते पलटते अच्छे से इसको सेक कर तैयार करेंगे। बहुत ही बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फटाफट से बनने वाला ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आ जाए या फिर किटी पार्टी हो या फिर घर में कोई भी फ़ंक्शन हो या फिर बच्चों के लिए टी टाइम या फिर लंच बॉक्स में इसे बना के दे दीजिए, बच्चों को तो बहुत ही खास करके पसंद आता है। तो इस तरह से हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है स्नैक्स। तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ। तो मैं दो दो करके डाल रही हूँ। आपकी कढ़ाई में जितना है उतना आप डाल के इसे फ्राई कर ले। तो मेरा बाकी दो स्नैक्स बचा था, उसे भी डाल के कढ़ाई में इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। तो मैं इसे भी उलटते पलटते अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे ताकि हमारा अच्छे से नाश्ता है जो बनकर तैयार हो। तो इस तरह से हम चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे ताकि कहीं से कच्चा ना रहे और अच्छे से ये बनकर तैयार हो। और हमारा एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है स्नैक्स तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट में और हमारा फटाफट से नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है, एकदम क्रिस्पी करारा बनकर तैयार हुआ है। तो ये देखिए मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ कि कितना चीज़ी ये बनकर तैयार हुआ है। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी करारा और अंदर से एकदम चीज़ी बना है। तो ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो मैं इसे फटाफट से सर्विंग प्लेट में निकाल ले रही हूँ और फटाफट से इसे सर्व करूँगी। तो मैं इसे टमाटो केचप के साथ सर्व करने वाली हूँ। आप चाहे तो इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। तो इस तरह से अपने घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका चीज़ ब्रेड रोल कैसा बना।
और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो please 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 like, subscribe, share करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में बच्चों बड़ों सबको बना के ज़रूर खिलाइएगा। और मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।